Hello folks, you are watching SportsTiger. This is Anuj Ghei. Former cricketer Sanjay Manjrekar हमेशा से चर्चा में बने रहते हैं अपने कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट्स के कारण। इस बार उन्होंने भारतीय ऑफ स्पिनर ravichandran ashwin पे जो है निशाना साधा है। क्या है पूरी बात आपको बताएंगे इस वीडियो में। इससे पहले आपको बता दें कि आप ये वीडियो देख रहे हैं तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही साथ जो SportsTiger को भी जो है आप तुरंत प्रभाव से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि तमाम जो अपडेट्स हैं लगातार SportsTiger आपके लिए लेके आता रहेगा। अब आपको बताते हैं कि Sanjay Manjrekar ने जो है अब Ashwin को लेके क्या ऐसा कहा है जो कि इस वक्त थोड़ा बहुत जो है कंट्रोवर्सी का एक टॉपिक बना हुआ है। ravichandran ashwin जो कि फिलहाल 409 विकेट जो हैं टेस्ट मैचेस में ले चुके हैं, 78 टेस्ट मैचेस जो है Ashwin ने अभी तक खेले हैं। लेकिन Sanjay Manjrekar को जो दिक्कत है वो कुछ इस तरीके से है कि जब आप Ashwin को ऑल टाइम ग्रेट की श्रेणी में डालते हैं तो तब जो है Sanjay Manjrekar को थोड़ा जो है अजीब लगता है और वो कहते हैं कि ravichandran ashwin जो है उस कैटेगरी में आ, जो है उसमें शुमार उन्हें नहीं होना चाहिए। अब आपको बता दें कि Sanjay Manjrekar का जो Ashwin को लेकर कहना है कि वो ऑल टाइम ग्रेट क्यों नहीं है, तो वो किस बेसिस पे है। दरअसल Sanjay Manjrekar ने बताया है कि जो SENA कंट्रीज़ हैं यानी South Africa, England, New Zealand और Australia, इन सारे देशों में जो है Ashwin का जो परफॉर्मेंस है ओवरसीज़ कंडीशन में वो कुछ खास नहीं है। साथ ही साथ उन्होंने जो इस पूरे स्टेटमेंट को जस्टिफाई करने के लिए एक स्टैट भी दिया है, उसको भी आपको बताते हैं। दरअसल Manjrekar का कहना है कि Ashwin ने एक भी फाइफर नहीं लिया है इन सभी देशों में, यानी कि 5 विकेट एक इनिंग में जो है Ashwin नहीं ले पाया अगर हम SENA कंट्रीज़ की बात करते हैं तो। ये एक ऐसा मुद्दा है और ये एक ऐसा आप ये कह सकते हैं स्टैट है जो कि Ashwin को जो एक ऑल टाइम ग्रेट का टैग वो देना चाहते हैं या उनको थोड़ा उस पर डाउट है तो उस तरीके से ही है। या इस इसका सबसे बड़ा एक एलिमेंट आप ये कह सकते हैं कि बाहर की कंडीशंस में क्या Ashwin इतने ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं, क्या जो जडेजा से और अक्षर पटेल से इस वक्त जो है वो कंपेयर करना चाह रहे हैं वो कितना वाजिब है। क्योंकि जब Ashwin की जब हम बात करते हैं तो बहुत टाइम हो चुका है उन्हें खेलते हुए। आ, 2010 में जो है उन्होंने डेब्यू किया था भारत के लिए और उसके बाद से एक अलग वर्चस्व हमको Ashwin का देखने को मिला है। तो ये जो एक स्टैट भी उन्होंने बताया है कि 5 विकेट की जब हम बात करते हैं, साथ ही साथ ओवरसीज़ कंडीशंस में कितने इफेक्टिव Ashwin हो सकते हैं, इसको लेके जो है आ, आ, Manjrekar ने अपनी जो है राय व्यक्त करी है। आप देखिए Sanjay Manjrekar इससे पहले रविंद्र जडेजा को लेके भी अपनी टिप्पणी दे चुके हैं, जहां पे उन्होंने बोला था कि रविंद्र जडेजा जो हैं वो एक बिट्स एंड पीसेस क्रिकेटर हैं, यानी कि थोड़ी बहुत बल्लेबाजी कर लेते हैं, थोड़ी बहुत गेंदबाजी कर लेते हैं। लेकिन हमने देखा था कि रविंद्र जडेजा ने किस तरीके से मुंह तोड़ जवाब उन्हें 2019 वर्ल्ड कप सेमीफाइनल में दिया था। शानदार 77 रनों की जडेजा ने पारी खेली थी और मुझे अभी भी याद है कि कमेंट्री बॉक्स वो देख रहे थे और वहाँ पे जो उनका एक सेलिब्रेशन का एक हमेशा से एक हमने देखा है कि एक एक्शन रहता है, तलवार वो चलाते हैं, तो वो कहीं ना कहीं Sanjay Manjrekar Manjrekar के लिए था। लेकिन अब ravichandran ashwin पे बात आई है, अब ये बड़ा देखना जो है बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प होने वाला है कि Ashwin जो हैं वो किस तरीके से जवाब देंगे Sanjay Manjrekar को, क्योंकि हमने देखा कि जब जब उन्होंने जिस जिस क्रिकेटर पर निशाना साधा है उस क्रिकेटर ने जो है ज़बरदस्त परफॉर्म करके दिया है। तो ये एक कहीं ना कहीं बिल्डअप है ravichandran ashwin के लिए कि जो स्टेटमेंट फ़िलहाल Manjrekar ने उनके खिलाफ दिया है उसको वो किस तरीके से लेते हैं। साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया कि अक्षर पटेल जो कि उन्होंने डेब्यू किया था England के खिलाफ सीरीज़ जो थी जिसमें भारत ने 3-1 से England को हराया था, उसको लेके Ashwin, Ashwin के मुतलिक और अक्षर पटेल का जब कंपैरिजन Manjrekar ने किया तो कुछ इस तरीके से था कि इन स्पिन फ्रेंडली पिचेस पे जब अक्षर पटेल अपने डेब्यू सीरीज़ में 3 मैचेस में 27 विकेट ले सकते हैं, तो Ashwin ने जो चार विकेट, माफ़ कीजिएगा चार मैचेस जो कि उन्होंने पूरी सीरीज़ खेली उसमें 32 विकेट Ashwin के थे। लेकिन कहीं ना कहीं आ, एक तरीके से ओवर शैडो कर दिया था अक्षर पटेल ने। 3 मैचेस उनको खेलने को मिले थे, लेकिन लगातार हमने देखा कि Ashwin को लेके जो एक लोकप्रियता है, जिस तरीके से एक ट्रम्प कार्ड की तरफ की तरह जो है ना यूज़ किया जाता है, उसको लेके जो है एक बड़ी श्रेणी का खिलाड़ी वो नहीं मानते हैं, all time great उन्हें नहीं मानते हैं। जडेजा की का भी उन्होंने इंक्लूजन किया, इस बार जो एक पॉजिटिव एंगल के साथ किया। हालांकि पहले इतिहास बड़ा आपको पता ही है कि किस तरीके से जो है जडेजा को लेके और Manjrekar के एक रिफ्ट थी। अब जो है उनका समर्थन करते हुए जडेजा के लिए Manjrekar ने कहा कि जडेजा ने भी पिछले कुछ 4 से 5 सालों में बहुत ही जल्दी बराबरी करी है Ashwin की एक जो स्टेचर है, जो एक जो कंट्रीब्यूशन के हिसाब से जब हम बात करते हैं टीम में, तो ये बड़ा दिलचस्प एक जो है इस समय स्टेटमेंट आ रहा है। देखते हैं कि ये किस तरीके से ravichandran ashwin जो है इसका रिप्लाई करते हैं। डब्ल्यूटीसी फाइनल है, England के खिलाफ टेस्ट सीरीज़ है, मैं कहता हूँ ये बहुत ही बेस्ट मौका रहेगा ravichandran ashwin के लिए, क्योंकि जिस तरीके से क्रिटिसिज्म थोड़ा बहुत उनको अभी देखने को मिल रहा है Manjrekar के द्वारा, उम्मीद करेंगे कि ये फ्रूटफुल साबित हो भारतीय टीम के लिए, बहुत ही ज़्यादा प्रोडक्टिव साबित हो और जडेजा की तरह Ashwin भी जो है Manjrekar को रॉन्ग प्रूफ करते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए, साथ ही साथ SportsTiger को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, आप देखते रहिए SportsTiger.